Hi, good afternoon, welcome to Swami Vivekanand. And अगर आप इसके पहले इस वीडियो से जुड़े थे तो really sorry, there was some technical issue, उसकी वजह से ये वीडियो एयर नहीं हो पाया था और हमें इसको डिस्कार्ड करना पड़ा था and I am just starting it again. तो लेट्स स्टार्ट, कोई बात नहीं, we can see it again. तो एज यू नो, चलो हम फिर से स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग mesolithic Period पढ़ने वाले हैं, है ना। आज हम mesolithic पढ़ने वाले हैं और mesolithic पढ़ने से पहले I want to tell you two to three things. वो ये कि daily I am taking, not daily really, तीन दिन I am taking classes, Tuesday, Thursday and Saturday, ठीक है। इन तीन दिन फ्रॉम वन टू टू पी एम हम लोग रोज हिस्ट्री के लिए यहाँ पे मिलते हैं, राइट। रोज हम हिस्ट्री के लिए यहाँ पे मिलते हैं और यहाँ पे हम कॉन्सेप्चुअल और फैक्चुअल क्लैरिटी को लेके बात करते हैं, ठीक है। और इसी सीरीज में ये हमारा तीसरा वीडियो है, राइट। ये हमारा तीसरा वीडियो आज का होने वाला है। पिछले दो वीडियो में हमने क्या देखा था, हमने paleolithic age के बारे में जाना था, है ना। अगर आपने वो वीडियोस दो जाके नहीं देखे हैं तो आप देखिए, जो पहला वीडियो है वो हमने कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी के बारे में बात करी थी और दूसरा जो वीडियो है उसमें हमने फैक्चुअल क्लैरिटी की बात करी थी, राइट। अब इसी चीज़ को हम आगे बढ़ाते हुए आज हम mesolithic टाइम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। ये हमारी सीरीज का इसी में तीसरा वीडियो है, राइट। अब देखो, डायरेक्ट जंप करने से पहले हम हल्का सा तुम्हें एक ओवरव्यू देते हैं जो लोग यहाँ पे आज पहली बार आए हुए हैं। तो क्या होता है, Stone Age जो है, जस्ट अ सेकेंड, ओके, तो Stone Age जो है, Stone Age है, पाषाण काल जो है वो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, फाइन। इसके बारे में हमने कॉन्सेप्चुअल क्लास में बात करी थी। पहला क्या है, paleolithic, जिसे हम कहते हैं पूरा पाषाण काल। दूसरा क्या है, mesolithic, जिसे कहते हैं मध्य पाषाण काल, जो हम आज पढ़ने वाले हैं। और तीसरा क्या है, Neolithic, जिसको हमें आज अगर हमें टाइम अलाउ करेगा तो हम इस चीज़ को पढ़ेंगे, अदरवाइज इसको हम कल ट्राई करेंगे, राइट। तो यही में अब क्या होता है, paleolithic जो होता है, इसे हम पैलियो का मतलब हमने तुम्हें क्या बताया था, ओल्ड, और स्टोलिथिक का मतलब क्या होता है, Stone Age. तो ये ओल्ड Stone Age हुआ करती थी। अब तुम कहोगे कि ओल्ड Stone Age क्या होता है, तो इसके मायने मैंने तुम्हें कल ही क्लास में बताए थे कि इसमें पुराने टूल्स यूज़ किया करते थे जो मतलब अनपॉलिश्ड हुआ करते थे या फिर जो पुरानी टेक्नोलॉजी के हुआ करते थे, जिसे हम क्वार्टाइज पत्थर कहा करते थे, राइट। लेकिन जब हम धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं और जब हम आते हैं टेन थाउजेंड बीसी के आसपास, टेन थाउजेंड बीसी के आसपास क्या होता है कि जो अर्थ होती है, अर्थ वार्म होना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है, अर्थ जो है वो वार्म होना स्टार्ट हो जाती है। तो तुम कहोगे कि सर अर्थ वार्म होना क्यों स्टार्ट हो जाती है, पहले क्या हुआ करता था? तो क्या हुआ करता था, पहले जो paleolithic टाइम हुआ करता था इसको हम कहा करते हैं आइस एज, ठीक है, इसको हम कहा करते थे आइस एज। अब आइस एज में क्या हुआ करता था, अर्थ जो पूरी थी वो बर्फ से ढकी हुई थी, राइट। लेकिन पिछले फिर पाँच से दस पाँच लाख सालों में, पिछले पाँच लाख सालों में क्या होता है कि जो अर्थ होती है वो धीरे धीरे वार्म होना स्टार्ट करती है, ठीक, आइस एज जाने लगता है। अब जब आइस एज जाएगा तो उससे तुम कहोगे कि क्या होगा सर, आइस एज के जाने से क्या हो जाएगा? तो जैसे ही आइस एज जाता है तो आइस एज का मतलब क्या है, प्लेस्टोसीन एज, ठीक है, प्लेस्टोसीन एज। और जब प्लेस्टोसीन एज जाएगा तो क्या आएगा, तो आएगा होलोसीन, ठीक है ना। प्लेस्टोसीन जब जाएगा तो आएगा होलोसीन। अब तुम कहोगे कि सर होलोसीन क्या होता है, तो होलोसीन होता है वार्म एज। कितना वार्म एज होता है तुम कहोगे, तो वार्म एज इतना वार्म एज होता है कि आज कितनी डेट है, आज 20 फरवरी है, ठीक है, 20 फरवरी 2024 को हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं और तुमसे कोई कहे बताओ ये कौन सी एज चल रही है या ये कौन सा एपॉक चल रहा है, तुम कहोगे ये होलोसीन है, ठीक है। तो आज का जो टाइम है, आज का जो हमारा तापमान है, आज का जो हमारा टेम्परेचर है, उसको हम होलोसीन ही कहते हैं, राइट। तो ये कब से स्टार्ट हुआ है, ये mesolithic टाइम से स्टार्ट हुआ है, राइट। अब देखो और mesolithic टाइम में और क्या करेक्टरिस्टिक फीचर्स हैं, तो देखो mesolithic के करेक्टरिस्टिक फीचर्स में जाने से पहले mesolithic का मतलब समझ लेते हैं। तो यहाँ ये दो शब्दों से मिलके बना है, एक तो हो गया मीजो जिसका मतलब है मिडिल, और लिथिक का मतलब होता है Stone Age, ठीक है, या फिर स्टोन तुम कह सकते हो। तो ये मिडिल Stone Age है। मिडिल Stone Age का मतलब क्या है, ये एक प्रकार से मिडिल मतलब है ट्रांजिशन पीरियड है, ये ट्रांजिशन पीरियड है। अब तुम कहोगे ट्रांजिशन पीरियड किस चीज़ का ट्रांजिशन पीरियड है, हम किस ट्रांजिट में जा रहे हैं, कहाँ से कहाँ जा रहे हैं, तो ये paleolithic से लेके Neolithic के बीच का ट्रांजिशन पीरियड है जिसे हम mesolithic कहते हैं, राइट। अब इसमें हमने तुम्हें क्या-क्या हुआ था ये सारी की सारी बातें जो हैं वो मैंने तुम्हें कॉन्सेप्ट वाली क्लास में बता दी थी, बट एक बार हम क्विक रिकैप, रिकैप इस चीज़ का हम कर लेते हैं, राइट। इस टाइम पे क्या होता है, हम जो मॉडर्न ह्यूमंस हैं, जो होमोसेपियंस हैं, वो आ चुके होते हैं अभी तक। हम होमोसेपियंस जो हैं वो अर्थ पे आ चुके हैं, ठीक। और साथ में क्या होता है इस टाइम पे, अगर तुम paleolithic को तो अगर तुमने पढ़ा हो या तुम मेरे साथ अगर तुमने पुरानी क्लासेस देखी हो, तो paleolithic में क्या हुआ करता था, हम बड़े पत्थरों का इस्तेमाल किया करते थे। जो बहुत बड़े-बड़े पत्थर हुआ करते थे हम उनका इस्तेमाल किया करते थे। क्यों बड़े-बड़े पत्थरों का इस्तेमाल किया करते थे? क्योंकि उस टाइम पे आइस एज हुआ करती थी। अब जब आइस एज होगी तो उस टाइम पे बड़े-बड़े जानवर हुआ करते थे जिन्हें हम इंग्लिश में मैनमॉथ कहा करते हैं। अब तुम बड़े जानवरों का अगर तुम्हें शिकार करना है तो तुम छोटे पत्थरों से शिकार तो करोगे नहीं, बड़े पत्थरों से शिकार करोगे। इसलिए उस टाइम पे बड़े पत्थर हुआ करते थे जिन्हें हम क्या कहा करते थे, जिन्हें हम क्वार्टाइज कहा करते थे, क्वार्टाइज की पत्थर या क्वार्टाइज स्टोन कहा करते थे। लेकिन जब आइस एज ख़त्म होती है तो आइस एज ख़त्म होने के साथ साथ क्या होता है, टेम्परेचर चेंज होता है। अब अगर हम चार्ल्स डार्विन को कोट करें तो चार्ल्स डार्विन ने एक बात कही है कि इस अर्थ में, इस स्पीसीज में जितने भी स्पीसीज हैं इनमें से वो सर्वाइव नहीं करेगा जो सबसे ज़्यादा ताकतवर है। इस अर्थ में वो सर्वाइव नहीं करेगा जिसके पास सबसे ज़्यादा दिमाग है। इस टाइम पे सबसे ज़्यादा सर्वाइव वो करने वाला है जो नेचर के साथ अपने आप को इवॉल्व कर लेता है, ठीक है। तो जब आइस एज का टाइम था तो आइस एज में बड़े-बड़े जानवर रहा करते थे जिन्हें हम मैनमोथ कहते हैं। अगर तुमने पुरानी मूवीज़ देखी हो तो उनमें मैनमोथ दिखाई भी ग-, दिखाए भी गए हैं ना, अगर तुमने हॉलीवुड मूवीज़ देखी हो तो क्या होता है, जब आइस होती है, आइस पिघलना स्टार्ट हो जाती है, तो जब आइस पिघलती है तो वो सर्वाइव नहीं कर पाते हैं, वो नेचर को नेचर के हिसाब से खुद को नहीं ढाल पाते हैं, धीरे धीरे दे स्टार्टेड टू एक्सटेंट। और जब वो एक्सटेंट होते हैं तो जो छोटे छोटे जानवर होते हैं जो छुपे होते हैं वो बाहर निकल के आते हैं अपने बिल से और अपने मतलब होल से वो बाहर निकल के आते हैं और फिर धीरे धीरे वो इवॉल्व करना स्टार्ट करते हैं, ठीक। अब देखो, इट्स जस्ट लाइक कि तुम पोलर बियर को अंटार्कटिका से लाके दिल्ली में लाके रख दो तो क्या होगा, बेचारा मर ही जाएगा क्योंकि वो सर्वाइव नहीं कर पाएगा, राइट। तो अब क्या होता है, जब इतने छोटे-छोटे जानवर आने लगते हैं तो छोटे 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 जानवरों को मारने के लिए, अब ऐसा तो होगा नहीं इतना छोटा सा जानवर है और तुम इतने इतने बड़े पत्थर से उसको मार दो, तो this is not be the right strategy I feel. तो अब छोटे जानवरों को मारने के लिए छोटे टूल्स आने लगते हैं। तो तुम कहोगे उन छोटे टूल्स को कहा क्या जाता है, तो उन्हें कहा जाता है माइक्रोलिथ, ठीक है। तो उन टूल्स को कहा जाता है माइक्रोलिथ। तो माइक्रो मतलब होता है छोटा और लिथ मतलब होता है पत्थर, तो इसका मतलब हो गया छोटे पत्थर। अब एक सवाल तुम्हारे दिमाग में उठना जायज है कि कितने छोटे पत्थर, हाँ कितने छोटे पत्थर हो सकते हैं। तो इतने छोटे पत्थर हैं कि तुम अगर एक उंगली पे भी रखोगे ना तो तीन तीन सेंटीमीटर के पत्थर हो जाते हैं, इतने छोटे पत्थर होते हैं। लाइक तीन सेंटीमीटर के ही पत्थर हमें देखने को मिले हैं, एक सेंटीमीटर के ही पत्थर हमें देखने को मिले हैं। अब तुम कहोगे इतने छोटे पत्थरों से क्या होने वाला है, तो इसका एक आंसर है कि एरो होते हैं, बो एंड एरो नहीं होता है जिस तीर कमान होते हैं, तो एरो में वो पत्थर लगाया जाता था। ये देखो ऐसा एक ऐसा पत्थर बना दिया, ये नुकीला कर दिया यहाँ पे। तो क्या होगा जब नुकीला तुम करना शुरू करोगे, क्योंकि तुमने पुरानी वीडियो देखी हो, मैंने तुमसे क्या कहा था, ब्लेड टेक्नोलॉजी आने लगी है, यहाँ पे ये लोग इसको नुकीला करना स्टार्ट कर दिए थे, है ना। तो नुकीला करके इसको छोटा बना दिया। अब तुम किसी जानवर को, छोटे जानवर को ऐसे मार दोगे ना तो वो मर जाएगा जल्दी से। तो ये इवॉल्व हम हुए हैं। अच्छा, एवोल्यूशन से एक चीज़ याद आई, अगर हम तुम्हें इंटरेस्टिंग फैक्ट बताएं तो जो डायनासोर हुआ करते थे ना, जो डायनासोर हुआ करते थे वो आज की बर्ड्स हैं, ठीक है। This is what the evolution is. जो डायनासोर हुआ करते थे वो आज बर्ड्स बन चुके हैं।
तो अगर तुम्हें इस बारे में और जानना है तुम चार्ल्स डार्विन की थ्योरी पढ़ सकते हो, थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन, उसमें ये सब चीज़ें बताई गई हैं। बट, बट इतना इससे हम कहते हैं mesolithic, ठीक है। तो ये बीच का टाइम पीरियड है, ट्रांजिशन टाइम पीरियड है। तो इस टाइम पे क्या होगा, इसमें और दो तीन चीज़ें होंगी जो तुम्हें मैंने बताई थी, मैं तुम्हें जल्दी से रिकैप करा देता हूँ कि इस टाइम पे होगा कि इस टाइम पे इंसान फायर को इन्वेंट कर लेगा, तो इस टाइम पे फायर का इन्वेंशन हो जाएगा, इस टाइम पे व्हील का इन्वेंशन हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें धीरे-धीरे होना स्टार्ट हो जाती हैं। इस टाइम पे इंसान जो है वो बैम्बू के घर बना के भी रहने लगेगा, फाइन। तो ये चीज़ें धीरे-धीरे यहाँ पे स्टार्ट होना स्टार्ट हो जाती हैं। और साथ में क्या होता है, यहाँ पे इंसान डोमेस्टिकेशन भी करना स्टार्ट कर देता है, पशुपालन करना स्टार्ट कर देता है। अब तुम कहोगे डोमेस्टिकेशन में तुमसे एक चीज़ फंसाई जा सकती है तुमको, वो क्या फंसाया जा सकता है कि डोमेस्टिकेशन इस टाइम जो जानवरों का हुआ करता था वो उनके मीट के लिए हुआ करता था, ना कि उनके फूड प्रोडक्ट्स के लिए हुआ करता था, ना कि उनके डेयरी प्रोडक्ट्स के लिए हुआ करता था, उनके मीट के लिए उनका प्रोडक्शन हुआ करता था। मतलब वो जानवर पाल तो रहे थे बट किस लिए, उनको खाने के लिए। अब हमें ये सब चीज़ें कैसे पता चलती हैं, हमें काफ़ी सारी एनिमल बोन्स मिली हुई हैं देखने के लिए। हम इन सब बारे में जानेंगे, हम अभी साइट्स के बारे में पढ़ेंगे तो इन सब चीज़ों के बारे में हम देखेंगे। तो ये, ये चीज़ें धीरे-धीरे होना स्टार्ट हो गई थी। और माइक, और देखो ये mesolithic जो ये टर्म है ना, हमने तुम्हें बताया था कि माइक्रोलिथ पत्थरों को कहते हैं, इस टाइम का करेक्टरिस्टिक फीचर है, तो ये चीज़ ना मैचिंग में पूछी जा चुकी है कि माइक्रोलिथ किस टाइम पे मिला करते थे, तुम कहोगे mesolithic टाइम पे माइक्रोलिथ मिला करते थे। ये मैचिंग में शायद सवाल आ चुका है, तो यू नेवर नो वो फिर से कब रिपीट कर दें इस चीज़ को, है ना। तो हाँ, तो इतनी चीज़ें तो हो गई। अब देखो mesolithic पीरियड की अगर हम तुमसे बात करें तो जो mesolithic पीरियड है इसका टाइम फ्रेम अगर हम देखें तो टाइम फ्रेम जो होता है कोई कोई 8000 बीसी कहता है और किसी किसी बुक में तुम 10000 बीसी से भी लिखा हुआ पाओगे, 4000 बीसी के आसपास ये टाइम पीरियड हुआ करता है। इसके बाद से फिर कहीं ना कहीं बीच में ही यहाँ पे Neolithic भी स्टार्ट हो जाएगा। अब देखो इस टाइम पे क्या होता है, देखो आइस होती है, आइस पिघलना स्टार्ट कर देती है। जब आइस पिघलेगी तो क्या होगा कि वार्म टेम्परेचर आएगा, और जब टेम्परेचर वार्म होगा तो क्या होगा, ह्यूमन की पॉपुलेशन बढ़ने के लिए ये सबसे सुटेबल मौसम होता है, ठीक है। ह्यूमन एनिमल सब लोग जो होते हैं वार्म टेम्परेचर में ज़्यादा रिप्रोडक्शन या ज़्यादा रिप्रोड्यूस करते हैं, ज़्यादा ऑफस्प्रिंग क्रिएट करते हैं। तो इस टाइम पे क्या होता है, पॉपुलेशन इंक्रीज होने लगती है, और जब पॉपुलेशन इंक्रीज होती है तो जो लोग होते हैं वो माइग्रेट करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो पहले क्या होता है, जो हमने तुम्हें अर्ली paleolithic टाइम बताया था, तो उसमें तुम्हें क्या बताया था, महाराष्ट्र के पहले बोरी जो इलाका है, बोरी जो जगह है, वहाँ से हमें रेफरेंसेस मिले हैं अर्ली paleolithic टाइम के। लेकिन अब क्या होते हैं, लोग mesolithic टाइम में वेव्स में ऊपर जाना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। तो वेव्स में ऊपर जाना स्टार्ट करते हैं और पूरा का पूरा जो नॉर्थ इंडिया है उसे कोलोनाइज करने की कोशिश करते हैं। तो वही यहाँ पे उपिंदर सिंह एक बात कहते हैं कि first major human colonisation of the Ganga plains took place during this period. तो ये होना यहाँ पे स्टार्ट होता है, फाइन। ये चीज़ तुम समझ गए होगे।
उपेंद्र सिंह से एक चीज़ याद आई, मैंने आपको सबटाइटल में या फिर आपने देखा होगा तो मैंने आपको एक यहाँ पे थंबनेल में एक चीज़ लिखी है, थम सरप्राइज इनसाइड, है ना। तो सरप्राइज क्या है? सरप्राइज यही है कि एज यू नो कि UGC NET JRF के लिए अगर हिस्ट्री पे अगर आप जाओ तो एंशिएंट इंडिया जो है, एंशिएंट इंडिया में जो सबसे ज़्यादा बुक से सवाल आते हैं, देखे जाते हैं, वो उपेंद्र सिंह से आते हैं, ठीक है। उपेंद्र सिंह की जो बुक है उससे ही सबसे ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं। अब लेकिन उपेंद्र सिंह की एक सबसे बड़ी दिक्कत की बात क्या है कि ये बुक जो है ये काफ़ी बल्कि बुक है, ठीक। ये 700-800 पेजों की काफ़ी मोटी बल्कि बुक है और सिर्फ बल्कि होने के साथ साथ ये टफ लैंग्वेज में भी थोड़ी सी लिखी हुई है और उसमें फैक्ट्स ज़्यादा हो जाते हैं, पता नहीं चलता कि हमें क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। इसीलिए मैं जो आपको ये क्लासेस लाइव ले रहा हूँ इसमें सरप्राइज़ ये है कि मैं जो मोस्टली जो नोट्स हैं मेरे ये आपको उपेंद्र सिंह से ही रिलेटेड देखने को मिलने वाले हैं। तो अगर आप अपनी उपेंद्र सिंह कंप्लीट कर रहे हैं तो साथ में इन वीडियोस के मेरे कंप्लीट कर सकते हैं, आपकी उपेंद्र सिंह को लेके पूरी क्लियरिटी हो जाएगी। फाइन, तो ये चीज़ तो आप समझ गए होंगे। इसके बाद अगर mesolithic की बात करें तो mesolithic में कुछ साइट्स होती हैं और यही साइट्स जो होती हैं ये मोस्टली UGC NET हमेशा यही साइट्स पूछता रहता है। तो इसका जो मैप है वो मैप मैंने यहाँ पे लगा दिया है। इन केस अगर आप चाहें तो आप मुझसे ये नोट्स मांग सकते हो, आप बस कमेंट कर देना, मैं आपको ये नोट्स यहाँ पे नीचे ही दे दूंगा। तो इसमें मैंने यहाँ पे मैप भी लोकेट कर दिया। आपने अगर मेरा पिछला वीडियो देखा हो तो उस पिछले वीडियो में भी मैंने नोट्स लगा दिए थे। देखो तो यहाँ पे जितने भी साइट्स हैं, देखो सराय नाहर राय हो गया, चोपानी मांडो हो गया, पैसरा हो गया, बाघोर हो गया। See this is Baghor, this is in Madhya Pradesh, ठीक। इसके बाद ये देखो बागोर है, ये राजस्थान में है। तो और ये दोनों ही पूछे जा चुके हैं। This is Bagor, this is Baghor, this is something which H जो मध्य प्रदेश में है, विदाउट एच ये राजस्थान में है। फिर तिलवारा हो गया, पैसरा हो गया, Paisra is in Bihar, fine. फिर ये बीरभानपुर हो गया, ये वेस्ट बंगाल में है। तो ये कुछ ऐसी साइट्स हैं जिनका मैंने यहाँ पे पूरा का पूरे आपको लगा दिए, मेजर साइट्स हैं, आप इनको पढ़ के जा सकते हैं, राइट। इसके बाद अब अगर हम देखो यहाँ पे मोस्टली साइट्स ही पूछी जाती हैं, तो हम साइट्स के थ्रू जानने की कोशिश करते हैं कि mesolithic टाइम में क्या हुआ करता था, ठीक है ना। अगर आपको कुछ समझ में ना आ रहा हो तो आप मुझे बाद में भी कमेंट कर सकते हैं। कमेंट के साथ साथ आप इस लाइव क्लास में भी इसका आंसर मांग सकते हैं। Fine, just wait a second. Okay, तो अगर हम साइट्स की बात करें तो सबसे पहले हम देखते हैं राजस्थान को। देखो राजस्थान में क्या होता है, राजस्थान में जो सबसे पहली साइट है जो पूछी जा चुकी है एक तो सबसे पहली होगी तिलवारा, याद रखना तिलवारा। दूसरी साइड कौन सी है? बागोर, ठीक है, इट्स नॉट बाघोर, ध्यान रखना बाघोर नहीं है, दोनों ही पूछी जा चुकी हैं। ये है बागोर, बागोर इज इन राजस्थान, ठीक। और देखो ये जो है ये सबसे लार्जेस्ट mesolithic साइट है, सबसे बड़ी mesolithic साइट है, इसका नाम क्या है? बागोर, ठीक। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा है उपेंद्र सिंह ने, यहाँ लिखा है कि माइक्रोलिथ मिला करते थे, फाइन। अब तुम्हें माइक्रोलिथ हमने बताया क्या हुआ करते हैं, माइक्रोलिथ वही छोटे छोटे पत्थर हैं। अभी जस्ट एक मिनट पहले मैंने तुम्हें समझाया था कि माइक्रोलिथ जो होते हैं वो छोटे छोटे पत्थर होते हैं। और सुनो देखो इन्हीं छोटे छोटे पत्थरों का क्या होगा, इन्हें हम नाम दे देंगे, तो इनको जो नाम दिया जाता है यही दोनों टॉपिक जो है वो पूछे जा चुके हैं। चर्ट, एक तो माइक्रोलिथ होता है जिसे हम कहते हैं चर्ट, और एक माइक्रोलिथ होता है जिसे हम कहते हैं जैस्पर, ठीक है। तो चर्ट और जैस्पर जो है वो इसी टाइम पे पाए जाते थे, ठीक है। तो इस चीज का तुम ध्यान रखना, ये चीजें ऐसी पूछी जा चुकी हैं। अब देखो इसके बाद अब इस टाइम पे क्या होता है, mesolithic टाइम पे, सॉरी mesolithic टाइम पे क्या होता है कि लोग जो होते हैं वो अपने पत्थरों के घर बना के रहना स्टार्ट कर देते हैं। और जो घर जो होते हैं वो रफली तुम्हें सर्कुलर देखने को मिलते हैं, कुछ ऐसे घर देखने को मिलते हैं, सर्कुलर घर जो हैं वो हमें देखने को मिले हुए हैं, तो ये तुम कह सकते हो। और इस टाइम पे बैम्बू और ग्रास के घर जो हैं और स्टोन के घर जो हैं वो बन, बनना स्टार्ट हो गए थे, फाइन। तो ये चीज़ हो गई। इसके बाद अभी देखो, अब देखो तुम्हें मैंने कॉन्सेप्ट जब समझा दिए ना, तुम्हें देखना किताब ऐसे ही समझ में आती जाएगी बहुत जल्दी। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि हमें एनिमल बोन्स देखने को मिली हुई हैं। तो मैंने तुम्हें क्या बताया था कि एनिमल डोमेस्टिकेशन अब स्टार्ट हो चुका है, तो एनिमल बोन्स मिल रही है, तो तुम्हें ये चीज़ जस्ट क्लिक कर जानी चाहिए। अब तुम्हें बिना बताए ये बात पता होनी चाहिए कि जो एनिमल डोमेस्टिकेशन है वो किसके लिए हो रहा है, ये मीट के लिए हो रहा है उनके, ठीक है, उनके फूड प्रोडक्ट्स के लिए नहीं हो रहा है, उनके डेयरी प्रोडक्ट्स के लिए नहीं हो रहा है। तो तुम्हारे दिमाग में भी एक स्वाभाविक सवाल उठना चाहिए कि सर एक बात बताओ, अच्छा यहाँ पे मीट के लिए कर रहे हैं तो फूड के लिए कब करेंगे, डेयरी प्रोडक्ट्स के लिए कब करेंगे? तो यू नीड टू से ये काम जो है ये न्यूलिथिक टाइम पे होना स्टार्ट करेगा, ठीक है, समझ गए ना। ये न्यूलिथिक टाइम पे होता है, न्यूलिथिक टाइम पे इंसान फूड के लिए जानवरों का डोमेस्टिकेशन करना स्टार्ट कर देता है, फाइन। अब देखो अगर हम बरियल्स की बात करें तो देखो अगर बरियल की हम तुम्हें बात करें, तुमने कॉन्सेप्चुअल सवाल अगर मेरा पेपर वीडियो देखा है, नहीं भी देखा है तो just be with me here, I am here to teach you everything about it. तुम वहाँ मत जाना, चाहो तुम उसको बाद में देख सकते हो। अब देखो बरियल की हम बात करें, बरियल का मतलब क्या होता है कि इंसान जब खत्म हो जाता है तो उसको दफनाते हैं, है ना। अब दफनाने के साथ साथ हमने तुम्हें एक चीज़ बताई थी, देखो यहाँ ध्यान से देखो, देखो यहाँ देखो ध्यान से, ये मान लो ग्रेवयार्ड है, यहाँ पे इंसान मर चुका है, मेरी ड्राइंग थोड़ी ख़राब है, मान लो ये ऐसे यहाँ पे मर चुका है, दिस इज़ द पर्सन जो दफनाया गया है यहाँ पे, ठीक, समझ में आ रहा है। अब जब ये मर जाएगा तो मरने के बाद क्या होगा, इसके साथ साथ कुछ ग्रेव गुड्स छोड़ दिए जाते थे। ग्रेव गुड का मतलब क्या होता है कि ऐसा माना जाता था ये लोग लाइफ आफ्टर डेथ में बिलीव रखा करते थे, लाइफ आफ्टर डेथ। अब तुम कहोगे लाइफ आफ्टर डेथ क्या होता है? लाइफ आफ्टर डेथ मतलब होता है कि मान लो मरने के बाद भी कोई जिंदगी होती है, कोई लाइफ होती है, तो हो सकता है ये इंसान जो है, इसको थोड़ा सा स्माइल करा देते हैं, तो ये जो इंसान है ये आगे जाके उठेगा, फाइन, और जब ये उठेगा तो इसे अपनी कुछ चीज़ें चाहिए होंगी, लाइक जैसे मान लो फॉर गॉड सेक आपके साथ ऐसा ना हो, बट हो सकता है मान लो मैं हूं, मैं किसी दिन मेरी डेथ हो जाती है, अब सोच लो मुझे कुछ बुक्स पसंद है, ठीक है, तो हो सकता है मेरे घर वाले या फिर मेरे जो रिलेटिव्स हैं या मेरे आगे के आने वाली जनरेशन हैं, जब मेरे वो मेरा ग्रेव खोदेंगे तो हो सकता है यहाँ पे वो मेरा फेवरेट बुक रख दें कि हो सकता है कि आंजनेय सर कल के दिन उठें तो उन्हें हो सकता है अपनी कोई उपेंद्र सिंह किताब पढ़ने का मन हो तो वो क्या करेंगे, वो उठ के थोड़ी आएंगे, ढूंढेंगे थोड़ी, तो उनकी ग्रेव यार्ड में हम उनके ये बुक रख देते हैं। मान लो कोई और है, कोई और इंसान है, उसे गोल्ड बहुत पसंद है तो गोल्ड रख दिया। कोई इंसान है उसको कोई बहुत जानवर पसंद है, जानवर अभी तो नहीं मिलेंगे, जानवर Neolithic टाइम से मिलेंगे, ध्यान रखना, तो उनका जानवर भी यहाँ पे रख दिया, ठीक है। तो ऐसा ऐसा किया करते थे। और जब तुम आगे आओगे ना तो आगे क्या होता है, लाइफ आफ्टर डेथ के बाद जब डेथ आती है ना, डेथ के साथ एक डर भी आता है कि हो सकता है ये इंसान आगे जाके उठ गया तो, और उठ के इसने हमें परेशान करना शुरू कर दिया तो फिर हम क्या करेंगे। तो इंसान क्या करता है, इनके यहाँ से एंकल्स भी काट देता है। इनके एंकल्स जो होते हैं, पैर के पास जो एंकल्स होते हैं, वहां से पैर से एंकल काट के अलग कर देता है कि अगर ये इंसान कल के दिन उठ गया ना तो उठ के ये चल ना पाए, ठीक, ये परेशान ना करे, राइट। तो तुम समझ रहे हो। और यहाँ पे यही जो होता है ये ग्रेव गुड्स इन्हें हम कहा जाता है कि हो सकता है मरने के बाद ये इंसान उठा तो इसकी जो फेवरेट चीज़ें हैं ये इसे मिल जाया करें। तो ये mesolithic की बहुत सारी साइट्स में देखने को मिली हैं, लेकिन ध्यान रखना ये जो बाघोर है राजस्थान वाला, ये एक ऐसा साइट है जहां पे हमें ग्रेव गुड नहीं मिलता है, ठीक, समझ गए ना। पहले तुम दोनों कॉन्सेप्ट समझे कि मोस्टली जगह पे मिला है लेकिन बाघोर में हमें देखने को नहीं मिला हुआ है, फाइन। एनिमल्स भी देखने को हमें मिल ही जाते हैं। अब देखो, अब हम तुम्हें पॉटरी के बारे में कुछ बताते हैं। पॉटरी, पॉटरी क्या है और पॉटरी के बारे में तुम्हें कुछ बताते हैं। जस्ट बी विद मी, आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाने वाले हैं। जस्ट बी हियर। देखो पॉटरी के बारे में हम सीखते हैं क्या होता है। इंसान है, इंसान क्या करता है, एग्रीकल्चर करना स्टार्ट करता है, एग्रीकल्चर करना स्टार्ट करता है। हमने तुम्हें कॉन्सेप्चुअल वीडियो में बताया था कि एग्रीकल्चर कहाँ से स्टार्ट हुआ था, Neolithic टाइम से एग्रीकल्चर स्टार्ट हुआ था। और जब एग्रीकल्चर स्टार्ट होता है तो इंसान को पता नहीं होता है कि वो कितना प्रोडक्शन करे, कितने बीज डाले जिससे कितनी खेती हो जाएगी। हमें कुछ पता नहीं है, हमें कुछ नहीं पता कि कितने बीज डालने पे कितनी खेती हो जाती है। आज के टाइम पे तो हम पे सारी टेक्नोलॉजीज अवेलेबल हैं, आज के टाइम तो हम जानते हैं इतने बीज डालेंगे तो इतना फल हो जाएगा, इतना फूल हो जाएगा।
लेकिन उस टाइम पे हमें पता नहीं हुआ करता था। इस बारे में और डिस्कस करेंगे जब न्यूलिथिक टाइम को डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो उसने खूब सारे बीज डाले और जब खूब सारे बीज डाले तो क्या हुआ, अपने आप सरप्लस हो गया, ठीक, क्योंकि उसे पता ही नहीं था कितने डालने पे कितना होगा। अब जब सरप्लस हो गया, जब एक्स्ट्रा हो गया, तो सबसे बड़ा सवाल उठ के आया कि इस सरप्लस को अब हम कहाँ सेव करें। बताओ, ऐसा तो है नहीं कि तुमने खेती करी, तुमने वीट उगाया, तुमने बार्ले उगाया, उसका बस खाया इतना खाया नहीं तो फेंक दिया, ऐसा तो होने वाला है नहीं। वी एज अ ह्यूमन हम इसे सेव करना हमें अच्छा लगता है चीज़ों को, तो हम इसे कहीं ना कहीं सरप्लस को सेव भी तो करेंगे। तो इसी को सेव करने के लिए पॉटरी का डिस्कवरी हुई है। इसी को सेव करने के लिए पॉटरी की डिस्कवरी हुई। मान लो इंसान ने सबसे पहले बार्ले उगाया, मानना क्या है, उगाया ही है सबसे पहले बार्ले, ये सवाल आ चुका है। तो अब बार्ले जब उग गया है तो तुम बार्ले को सेव कहाँ करोगे, ये भी तो बताओ। तो बार्ले को तुम सेव करोगे किसमें, पॉटरी में, ठीक। तो इसीलिए क्या हुआ, पॉटरी की डिस्कवरी हुई। फाइन, इस चीज को तुम समझ गए। लेकिन अगर तुमसे कोई पूछे कि पॉटरी की डिस्कवरी कहाँ पे हुई, मतलब मेजरली पॉटरी कहाँ पे मिलना स्टार्ट हुई, तो तुम कहोगे नियोलिथिक टाइम पे। नियोलिथिक टाइम का सबसे बड़ा करेक्टरिस्टिक फीचर एक ये भी है कि हमें यहाँ पे पॉटरी देखने को मिलती है, हमें यहाँ पे मृदभांड देखने को मिलते हैं। फाइन, समझ गए। लेकिन अब देखो, हिस्टोरियंस की एक आदत है, एक आदत उनकी क्या है कि मान लो सत्तर चीजें आउट ऑफ हंड्रेड अगर उन्हें कहीं पे मिल रही हैं तो वो कह देते हैं कि वो वहाँ का करेक्टरिस्टिक फीचर है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अगर हम तुमसे पॉटरी की बात कर रहे हैं तो सौ की सौ जगह पे तुम्हें पॉटरी देखने को मिल जाएगी। बहुत सी ऐसी साइट्स आने वाली हैं जहाँ पे तुम्हें कोई पॉटरी देखने को नहीं मिलने वाली, तो ऐसा भी हुआ है। फाइन, तो ऐसा अगर कॉन्सेप्चुअल सवाल आए, अगर तुमसे वो कहें कि बताओ सारी जगह ही पॉटरी मिली हुई है क्या, तो तुम कह दोगे नहीं। ऐसा ही अब हम तुम्हें ये इतनी बड़ी कहानी क्यों समझाई हमने तुम्हें, क्योंकि mesolithic टाइम जो है, mesolithic टाइम में भी हमें कुछ जगह पे पॉटरी देखने को मिल जाती है। ये सबसे बड़ी बात है, क्योंकि हम लोग हमेशा ये सुनते आए हैं कि जो पॉटरी का निर्माण है वो नियोलिथिक टाइम पे हुआ है, लेकिन कुछ साइट्स ऐसी भी हैं जहां पे हमें mesolithic में भी पॉटरी देखने को मिल जाती है, और उन्हीं में से एक है बाघोर, ठीक है। तो वही यहाँ पे लिखा हुआ है कि देयर इज अ पॉसिबिलिटी, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि हो सकता है कि mesolithic इंसान तो इवॉल्व कर ही रहा है, और जब इंसान इवॉल्व कर रहा है तो क्या होता है कि हो सकता है कुछ इंसानों ने एग्रीकल्चर करना कहीं थोड़ा बहुत एक दो जगह पे स्टार्ट कर लिया हो, कहीं कहीं पे स्टार्ट कर चुके हैं, वो कहीं कहीं पॉटरी में मिली हुई है। तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी है कि हमें पॉटरी मिली हुई है mesolithic फेज की, ठीक। तो ये चीज तुम समझ गए। उसके बाद राजस्थान में बाघोर साइट, याद रखना बाघोर और तिलवाना दो साइट्स हमने देख ली। इसके बाद और देखो गुजरात में कौन कौन सी साइट है। गुजरात में सबसे जो इंपॉर्टेंट है वो है लंगनाज। लंगनाज जो है ये सबसे इंपॉर्टेंट साइट वहां पे हुआ करती थी, और यहाँ पे भी कहा है कि यहाँ पे हमें कुछ पॉटरी देखने को मिली हुई है। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है ना कुछ पॉटरी मिली है। और कौन कौन सी साइट्स है, अखज, वलसना, हीरपुर, लंगराज, ठीक है, ये साइट्स हमें देखने को मिली। अब हम आ जाते हैं उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश की ये तीनों साइट्स है ना, तीनों ही पूछी जा चुकी हैं। क्या नाम है, सराय नाहर राय, महा महादहा और दमदमा, ये जो तीन साइट्स हैं ये तीनों ही पूछी जा चुकी हैं अभी तक, ठीक। अब इन तीन साइट्स में क्या है, सराय नाहर राय कहाँ है, ये इलाहाबाद के पास में है, ठीक। इससे इतना ज़्यादा नहीं पूछा जाना। बस यहाँ की सबसे बड़ी एक जो खासियत है वो ये है कि यहाँ पे हमें ग्यारह ह्यूमन बरियल्स देखने को मिले हैं। ग्यारह ह्यूमन्स जो हैं वो दफना, जो ग्यारह ह्यूमन्स हैं उन्हें उनके बरियल्स देखने को मिले हैं। और बरियल पता है किसमें देखने को मिले हैं? बरियल गड्ढे कर दिए गए हैं, उन गड्ढों में बरियल देखने को मिले हैं जिसमें चार आदमी हैं और पांच वुमेन हुआ करती थी। फाइन। और देखो एक चीज और यहाँ पे बताई गई है कि इनकी जो डेंटल हेल्थ हुआ करती थी, डेंटल हेल्थ जो हुआ करती थी वो अच्छी हुआ करती थी, लेकिन इनमें से कुछ लोग जो हैं उन्हें अर्थराइटिस की बीमारी भी थी, तो इस चीज़ को भी तुम्हें ध्यान रखना है। इतना डीप तुम्हें कहीं नहीं मिलेगा उपिंदर सिंह के अलावा, या फिर उपिंदर सिंह या उपिंदर जैसे सोर्सेज के अलावा। फिर महादहा जो है वो भी उत्तर प्रदेश में, यहाँ पे हमें ट्वेंटी एट बरियल्स देखने को मिले हैं, तो ये हो गया। इसके बाद यहाँ पे भी अर्थराइटिस है लोगों के पास, लेकिन देखो यहाँ पे अगर तुमसे एक सवाल जो है वो कॉन्सेप्चुअल सवाल तुमसे क्या पूछा जा सकता है कि जो पुराने टाइम के लोग हुआ करते, जो paleolithic टाइम के लोग हुआ करते थे, उनकी हेल्थ कैसी हुआ करती थी। अगर तुमसे ये चीज़ अगर कोई पूछे तो तुम कहना कि उस टाइम पे लोगों की जो हेल्थ एक्सपेक्टेंसी जो हुआ करती थी वो लेस हुआ करती थी, कम हेल्थ एक्सपेक्टेंसी हुआ करती थी। तुम कहोगे क्यों कम हेल्थ क्यों हुआ करती थी, कम साल तक लोग क्यों जिया करते थे? क्योंकि उस टाइम पे टेक्नोलॉजी अच्छी नहीं थी, उस टाइम पे लोगों के मरने के चांसेस ज़्यादा हुआ करते थे, ठीक है ना। उस टाइम पे टेम्परेचर थोड़ा हार्श हुआ करता था। आज तो हमारे पास हॉस्पिटल्स हैं, आज तो हमारे पास इतनी सारी टेक्नोलॉजीज़ हैं, तब हमारी एक्सपेक्टेंसी जो है वो इतनी ज़्यादा हो पाई है। But at compare to that time, उस टाइम पे कोई टेक्नोलॉजी वगैरह नहीं हुआ करती थी, तो इंसान बाई चांस ही बच पाता था। तो मोस्टली जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी थी वो बहुत कम हुआ करती थी। तो ये पूरे ही Stone Age में लागू हो जाता है। इवन अभी इंडिपेंडेंट इंडिया, जब इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ है तब तक तो हमारी लाइफ, लाइफ एक्सपेक्टेंसी इतनी कम हुआ करती थी, तो इस टाइम पे तो और ही ज़्यादा कम हुआ करती होगी, है ना। फिर अगर तुम दमदमा की बात करो तो दमदमा में क्या हुआ, एक रीसेंट डिस्कवरी हुई है। और इस रीसेंट डिस्कवरी में इसके पहले हम क्या समझा करते थे कि हमारा जो Neolithic टाइम है इसी के टाइम पे एग्रीकल्चर स्टार्ट हुआ था। हमने तुमसे क्या बताया, हिस्टोरियंस होते हैं, हिस्टोरियंस यही कहते हैं अगर निन्यानवे चीज़ें हो सकती हैं अगर तुम्हें Neolithic में मिली है तो हो सकता है एक ऐसा रेफरेंस है जो दूसरे टाइम पे ही मिल गया हो। तो यही कुछ जगह है, जैसे हम तुम्हें क्या बताया दमदमा, दमदमा में हमें डोमेस्टिकेटेड राइस का भी रेफरेंसेस मिले हुए हैं कि लोगों ने जो राइस है उसको उगाया हुआ है, ठीक है। तो ये भी हमें रेफरेंसेस दमदमा से देखने को मिल चुके हैं। इसके बाद अगला जो साइट है उत्तर प्रदेश का है वो है मोहानाना पहाड़, ठीक है। इसके बाद है लेखारिया, ये दो जो साइट्स हैं ये भी वहीं पे मिलते हैं हमें, फाइन। इसके बाद एक और कौन है, बघाई कोर, ठीक। तो एक साइट ये हो गई। और जो सबसे इंपॉर्टेंट साइट है जो पूछी जा चुकी है वो है चोपानी मांडो। ये हमने कल भी पढ़ी थी, ये यहाँ पे भी है।
और ये वेलान वैली में है उत्तर प्रदेश के। एक बेलान वैली है और एक बोलान वैली है। तो बोलान वैली जो है वो बलूचिस्तान पाकिस्तान में है और बेलान वैली जो है वो उत्तर प्रदेश में है। इस चीज़ का तुम ध्यान रखना, ये बेसिक बेसिक सी चीज़ें हैं जो हम कभी-कभी मिस कर देते हैं। उसके बाद मध्य प्रदेश में आते हैं। मध्य प्रदेश में हमारी सबकी फेवरेट साइट कौन सी? भीमबेटका की गुफाएं। तो भीमबेटका केव्स भी वहां पे मिलते हैं। अब भीमबेटका केव में हमें क्या मिला हुआ है? भीमबेटका केव के आसपास से हमें माइक्रोलिथ्स मिले हुए हैं। अब माइक्रोलिथ तो मैं बता दिया क्या होता है, छोटे-छोटे पत्थर हुआ करते हैं। तो कौन-कौन से माइक्रोलिथ हैं? तो that is triangles, sorry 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 okay, तो ट्रायंगल्स देखने को मिले हुए हैं, ट्रेपेजिस देखने को मिले हुए हैं और क्रिसेंट देखने को मिले हुए हैं। ये तीन हमें टूल्स यहाँ पे देखने को मिले हुए हैं। मे बी शायद ही कोई पूछेगा, बट हाँ ये पूछा जा चुका है। एक टूल होता है कैल्सेडोनी करके, तो कैल्सेडोनी जो है ये हमें माइक्रोलिथ mesolithic टाइम पे देखने को मिलने लगता है, ठीक। ये एक ऐसा पत्थर होता है, ये ट्रांसलूसेंट टाइप का पत्थर होता है, बड़ा अच्छा सा पत्थर है। तुम जाके चाहो तो तुम गूगल करके देखना इस पत्थर के बारे में। और दूसरा, और देखो मध्य प्रदेश से कौन सी साइट है, है आदमगढ़ हिल। तो आदमगढ़ हिल कहाँ है? होशंगाबाद के बाद है, ये एमपी में ही पड़ता है। तो ये एक साइट हो गई। तुम इनके मेरे साथ ना नोट्स बना सकते हो साथ में, ठीक है। तो ये तुम्हें हेल्प करेंगे, ठीक। इसके बाद और कौन कौन, चर्ट हो गया, कैल्सेडोनी हो गया, जेस्पर हो गया, अगेट हो गया, क्योंकि ये टूल्स मैचिंग में आ चुके हैं यूजीसी में, तो तुम्हें ये चीजें याद रखनी होंगी, फाइन। इसके बाद देखो क्या होता है, हमें काफी जानवरों की बोन्स भी देखने को मिलती हैं। अब जब बोन्स देखने को मिलती हैं तो इससे क्या पता चलता है कि इंसान जो है वो डोमेस्टिकेट कर रहा है, ह्यूमंस, ह्यूमन जो है वो डोमेस्टिकेट कर रहे हैं एनिमल्स को, फाइन। इसके बाद देखो एमपी में एक और साइट है, कौन सी है? बाघोर, बताया था अभी, तो बाघोर भी एमपी में है, इसके बारे में भी हम बात कर चुके हैं। अब हम बात करते हैं ईस्टर्न इंडिया की। तो ईस्टर्न इंडिया में भी हमें कुछ साइट्स देखने को मिलती हैं। कौन कौन सी साइट्स हैं? देखो एक है मयूरभंज, क्योलनाज और सुंदरगढ़, ठीक है, ये उड़ीसा में है। उसके बाद कुचाई एक साइट है, ये उड़ीसा में है। पैसरा, ये साइट पूछी जा चुकी है। पैसरा कहाँ है? पैसरा है बिहार में। किसकी साइट है? mesolithic साइट है। बीरभानपुर, ये भी पूछी जा चुकी है, ये है वेस्ट बंगाल में, ठीक। और अगर हम आगे बढ़ें और अगर हम साइट की बात करें, देखो ये साइट संघन कल्लू, संघन कल्लू कहाँ पे है? ये है कर्नाटका में, ठीक। ये भी mesolithic साइट है, ये भी हम पूछ चुके हैं। अगर आपको mesolithic साइट के बारे में, mesolithic के बारे में और ज़्यादा अगर जानना है तो आप मेरा प्लीज़ वो कॉन्सेप्ट वाला वीडियो देखिए, उसमें मैंने एक एक चीज़ बताई हुई है कि किस तरीके की ह्यूमंस मिला करते थे, किस तरीके के टूल्स हुआ करते थे, अगर फायर का इन्वेंशन हुआ था तो फायर का इन्वेंशन होने से क्या फ़ायदा हुआ था, किस तरीके के घर हुआ करते थे, किस तरीके की सोसाइटी हुआ करती थी, वो चीज़ें हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। तो अगर तुम थोड़ा सा मिसिंग आउट फील कर रहे हो तो तुम उस वीडियो को भी जाके देख लेना, ठीक। इसके बाद देखो आंध्र प्रदेश की हम बात करें, आंध्र प्रदेश में हमें साइट मिलती है कुरनूल करके, तो ये साइट पूछी जा चुकी है, तो कुरनूल हो गई, नागार्जुन कोंडा हो गई, ये साइट तो यूपीएससी भी पूछ चुका है दो बार, एक बार सॉरी।
और UGC NET कम से कम दो तीन बार ये साइट पूछ चुका है, नागार्जुन कोंडा। इसके बाद हो गया रेनीगुंटा हो गया, ये भी पूछा जा चुका है, ये भी आंध्र प्रदेश में ही है। इसके बाद कर्नाटका में साइट है, उसका नाम है जलाहल्ली और किबनाहल्ली। हल्ली जहां पे तुम्हें देखने को मिले ना, हल्ली का मतलब होता है विलेज, ठीक, हल्ली का मतलब होता है विलेज, फाइन। उसके बाद देख लेते हैं, अब देखो इसके साथ साथ क्या होता है, बुक ये कहती है, उपिंदर सिंह ये कहती है कि जो mesolithic टाइम है, जो mesolithic Period है, यहाँ का जो आदमी है वो मेटलिस्टिक हो चुका है, फाइन। यहाँ का जो आदमी है वो मेटलिस्टिक हो चुका है। जब हमने तुम्हें कल paleolithic पढ़ाया था, paleolithic में तुमसे हमने एक चीज़ कही थी, क्या कहा था कि इस टाइम का जो आदमी है वो मेटलिस्टिक नहीं हुआ करता था। क्यों नहीं हुआ करता था? क्योंकि मेटलिस्टिक होने के लिए, चीज़ों को जमा करने के लिए तुम्हारे पास रिसोर्सेज भी होने चाहिए, लेकिन उनका जो उनका जो टाइम था वो रिसोर्सेज को अलाउ नहीं करता था, उनके पास इतनी टेक्नोलॉजी नहीं थी कि वो इतने सारे रिसोर्सेज को जोड़ रहे। लेकिन जैसे जैसे आदमी आगे बढ़ता है वो अपनी टेक्नोलॉजी ज़्यादा इस्तेमाल करता है, वो फिर उस तरीके से वो क्या करता है, फिर वो ह्यूमन जो है वो एक्सप्लॉइट करना स्टार्ट कर देता है नेचर को। तो ऐसा ही यहाँ पे होता है। तो यहाँ पे क्या है, अब हमें मेटेरियलिस्टिक कल्चर के रेफरेंसेस मिलने लगे हैं। कैसे मिलने लगे हैं कि अब देखो वो चमक धमक वाले टूल्स बनाने लगा है, है ना, वो शाइनी टूल्स बनाने लगा है, वो पॉलिश टूल्स बनाने लगा है। और देखो मेटलिस्टिक कल्चर का और एग्जाम्पल क्या है, मेटलिस्टिक कल्चर का एक एग्जाम्पल है ग्रेव गुड। ग्रेव गुड का मतलब क्या है कि अब इंसान चाहता है कि उसके पास उसकी फेवरेट चीज़ें हैं, जब तुम मरोगे तो तुम्हारी जो कब्र है उसमें हम दफना देंगे और उसके साथ साथ उसमें कुछ चीज़ें रख देंगे जो तुम्हें पसंद है, ठीक है। तो ये क्या है, ये मेटलिस्टिक का ही, मेटलिज्म का ही तो एग्जाम्पल है कि लोग अब चीज़ों से जुड़ने लगे हैं, वो माया के अंडर में आ गए हैं। उसके बाद पॉटरी, पॉटरी भी ऑब्वियसली बात है, पॉटरी अगर हमें देखने को मिल रही है तो पॉटरी क्या है, ये भी तो मेटलिज्म है कि तुम किसी चीज़ को उगा रहे हो फिर तुम उसे सेव कर रहे हो किसी आगे फ्यूचर के तुम्हारे इंटरेस्ट के लिए, है ना। तो ये चीज़ें मेटलिज्म ही होता है, फाइन। अब अगर देखो हैबिटेशन की बात करें तो इस टाइम का जो इंसान हुआ करता था वो नोमैडिक हुआ करता था। अब तुम कहोगे नोमैडिक मतलब क्या होता है सर? नोमैडिक मतलब होता है घुमंतु। घुमंतु मतलब क्या होता है अब तुम कहोगे, घुमंतु का मतलब होता है वो इंसान जो घूमता रहता हो, ठीक है। आज के ट्रेवलर्स और ब्लॉगर्स की तरह घूमना नहीं, लेकिन उस तरीके का घूमना। कैसा घूमना कि आज हम जैसे मान लो यहाँ पे हैं, ठीक है, आज हम यहाँ पे रह रहे हैं, लेकिन आज हमने यहाँ पे रह लिया, फिर हमें अब जानवर मारने यहाँ जाना है, हम अपने फूड की तलाश में हैं, हम अपने सर्वाइवल की तलाश में हैं, ठीक है। तो हमें पर्टिकुलरली मूव पे रहना करता पड़ता था, हमें पर्टिकुलरली चलते रहना पड़ता था अपने फूड की तलाश में, अपने सर्वाइवल के तलाश में हमें घूमना पड़ता था। उस टाइम का आदमी घुमंतु हुआ करता था। फिर तुम कहोगे कि सर इंसान जो होता है वो सेडेंट्री कब होता है, उसमें स्टेबिलिटी कब आती है? तो स्टेबिलिटी आती है एग्रीकल्चर के साथ, स्टेबिलिटी आती है जब वो एनिमल्स को डोमेस्टिकेट करना स्टार्ट कर देता है, इसके साथ साथ स्टेबिलिटी आना स्टार्ट होती है। क्यों? क्योंकि अगर तुम्हारा एग्रीकल्चर होगा तो तुम क्या करोगे, तुम अपनी फसलों को देखोगे, तुम ऐसा तो है नहीं कि तुमने बार्ले उगाई है, तुमने वीट उगाई है, तुम उसको उगा हुआ छोड़ के चले जाओगे कहीं पे और, तो ऐसा तो आप नहीं करोगे। तो ऑब्वियस सी बात है you will look upon your crops, right. उसके बाद तुम्हारे जानवर हैं तो तुम जानवरों को भी देखोगे, है ना। You have lot of sheep, तुम्हारे पास डॉग है तो तुम उसको छोड़ के चला नहीं जाओगे। तो ये सब चीज़ों की वजह से इंसान जो होता है वो थम जाता है, वो रुक जाता है। तो ये कहाँ से होगा? ये Neolithic टाइम से होगा, स्टार्ट होगा, ठीक है। तो जिसके बारे में हम मे बी कल की क्लास में देखेंगे, राइट। इसके बाद देखो और चीज़ें क्या होती हैं, इंसान जो है वो अब परमानेंट और सेमी परमानेंट सेटलमेंट ढूंढने लगता है। परमानेंट सेटलमेंट कैसा हो गया? भीमबेटका केव हो गई। नॉन सेमी परमानेंट सेटलमेंट क्या होगा? सेमी परमानेंट सेटलमेंट ऐसे होते थे कि एक जगह पे 10 साल रुके, उसके बाद मूव करके फिर अगली जगह पे 10 साल रुक गए, ये सेमी परमानेंट सेटलमेंट हुआ करते। तो ऐसे सेटलमेंट भी हमें देखने को मिले हैं। और mesolithic जो लोग थे वो हर जगह में, क्योंकि देखो होलोसीन आ गया है। होलोसीन का मतलब क्या होता है? वार्म एज आ गई है। पहले हमने तुम्हें कल की क्लास में क्या बताया था कि आइस एज जो हुआ करती थी, तो आइस एज की वजह से इंसान जो था वो ट्रॉपिक्स तक, तक ही लिमिटेड था, वो बहुत कम एरिया तक लिमिटेड था, जहां पे जहां तक सूरज की रोशनी पड़ा करती थी, तो इन्हीं एरिया में वो लिमिटेड हुआ करता था अर्थ के, ठीक। और इन एरिया में भी बहुत कम जगहों पर तक वो लिमिटेड था, क्योंकि टेम्परेचर अलाउ नहीं करता था हमको ज़्यादा मूव करना। लेकिन जब होलोसीन आता है तो अर्थ वार्म होती है, और जब अर्थ वार्म होगी तो क्या होगा, इंसान सर्व मूव करेगा, यहाँ वहाँ स्प्रेड करेगा। तो अब क्या होता है, इस टाइम तक इंसान जो है वो मूव करना स्टार्ट कर देता है। कहाँ स्टार्ट कर देगा मूव करना? कोस्टल एरिया में मूव करेगा, रॉक शेल्टर्स में रहेगा, फ्लैट हिल टॉप्स में रहेगा, रिवर वैलीज में रहेगा, लेक साइड्स पे रहेगा, सैंड ड्यून्स पे रहेगा, और इवन फर्टाइल एलुवियल प्लेन्स में भी वो रहना स्टार्ट कर देगा। फाइन, तो ये चीज़ें हम देख चुके हैं। अब देखो इसके साथ साथ जो जितनी भी हमें साइट्स देखने को मिलती हैं, जो साइट्स देखने को मिलती हैं वो हमें देखने को मिलती हैं जहाँ पे रिसोर्सेज ज़्यादा होते हैं, ठीक है। जहाँ रिसोर्सेज हैं वहाँ पे लोग ज़्यादा तुम्हें देखने को मिलेंगे। रिसोर्सेज का मतलब क्या है कि अब देखो Stone Age चल रहा है, तो Stone Age का मतलब क्या है कि रिसोर्स का मतलब है जहाँ पे खूब सारी स्टोन्स मिल जाएं, ऐसी जगह जहाँ पे पानी मिल जाए, जहाँ पे बेसिक तो पानी कहाँ मिलेगा, तो इंसान मोस्टली रिवर बैंक्स के पास रह रहा है। आदमी कहाँ पे रह रहा है? केव्स में रह रहा है। केव्स में क्या है, केव्स में उनको रहने की जगह मिल जाती है, मानसून से बच लेते हैं, बारिश से बच लेते हैं, जानवर से बच लेते हैं, और साथ साथ में क्या होता है वहाँ पे स्टोन्स मिल जाते हैं, तभी लोग केव्स में रहते हैं और तभी लोग रिवर्स के पास भी रहा करते हैं। तो ये कुछ रीज़न हुआ करते थे। फाइन, तो ये चीज़ें तुम समझ गए होगे। अब हर एक चीज़ को एक्सप्लेन भी किया हुआ है। अब देखो इनका हम जीवन निर्वाह भी देखते हैं, क्या उनका पैटर्न था, क्या उनकी सोशल लाइफ हुआ करती थी। तो सोशल लाइफ के बारे में अगर तुम्हें हम बहुत जल्दी से एक चीज़ अगर हम बताएं तुम्हें, just be here for one minute, हम तुम्हें एक चीज़ समझाते हैं, वो ये है। देखो paleolithic टाइम पे क्या हुआ करता था, पुरापाषाण टाइम पे क्या हुआ करता था, कि इंसान जो है वो अलग-अलग रहा करता था, वो दूर-दूर रहा करता था, ज़्यादा यहाँ कुछ लोग रह रहे हैं, कुछ यहाँ रह रहे हैं, कुछ यहाँ रह रहे हैं, क्योंकि पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा नहीं थी। लेकिन क्या होता है, जब paleolithic के बाद जब mesolithic आता है और जब होलोसीन एरा आ जाता है तो क्या होता है, इंसान जो है अब पॉपुलेशन बढ़ जाती है, है ना। जब पॉपुलेशन बढ़ जाएगी तो इंसान अब बैंड्स में रहने लगेगा, इंसान अब ग्रुप्स में रहने लगेगा, ठीक। तो इंसान अब धीरे-धीरे यहाँ पे ग्रुप्स में रहना स्टार्ट कर देता है और ग्रुप्स में रहने के साथ-साथ क्या करता है, वो हंटिंग करना स्टार्ट करता है, वो फिशिंग करना स्टार्ट करता है, और भी चीज़ें हैं, वो एनिमल्स का डोमेस्टिकेशन करना स्टार्ट करता है। तो यही सब चीज़ें यहाँ पे स्टार्ट हो जाती हैं, जिसमें मैंने तुम्हें एनिमल बोन्स का भी अभी रेफरेंस दिया था, है ना, और हंटिंग, फिशिंग और गैदरिंग का तो हमें रेफरेंस मिला ही हुआ है। तो अब देखो, एक जो सबसे इंपॉर्टेंट साइट है mesolithic टाइम की वो है आदमगढ़, ठीक है। आदमगढ़ जो है ये सबसे, जैसे Neolithic टाइम पे मेहरगढ़ सबसे इंपॉर्टेंट साइट है ना, वैसे ही mesolithic टाइम पे आदमगढ़ सबसे इंपॉर्टेंट साइट हुआ करती थी। फाइन। तो यहाँ पे आदमगढ़ में, बागोर में, यहाँ पे हमें क्या होता है, यहाँ पे हमें डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स के साइन मिलते हैं, यहाँ पे हमें पशुपालन के साइन मिला करते हैं। फाइन, तो ये चीज तुम समझ गए होगे। इसके बाद और देखो, अगर लोगों की डाइट की हम बात करें, क्या वो खाया करते थे, तो डाइट की अगर हम बात करें तो वो मीट भी खाया करते थे और वेजिटेबल फूड भी खाया करते थे। कल हमने तुम्हें क्या बताया था कि इंसान जो है वो 90% तो वेजिटेरियन था, फूड वगैरह खाया करता था, और जो 10% है वो मीट वगैरह खाया करता था। हमारे दिमाग में ये धारणा बनी हुई है ना कि हम इंसान अर्ली मैन जो हुआ करते थे वो मीट ही खाया करते थे, but this is not the case. 90% इंसान वेजिटेरियन ही हुआ करता था। फाइन, तो ये चीज़ तुम समझ गए होगे। फाइन, और देखो इसके साथ हम तुम्हें क्या बताते हैं, जो हमें पेंटिंग्स देखने को मिली हैं उस टाइम पे। देखो पेंटिंग्स के बारे में अगर हम बात करें थोड़ी सी, mesolithic टाइम पे अगर देखो, कल के अगर हम तुम्हें क्लास की बात बताएं, कल हमने तुम्हें क्या बताया था, सबसे पहली पेंटिंग कहाँ पे देखने को मिली है। सबसे पहली पेंटिंग हमने तुम्हें बताया था ऊपरी पुरापाषाण काल, अपर paleolithic टाइम पे देखने को मिली है, ठीक है। लेकिन सबसे ज्यादा पेंटिंग कहाँ पे देखने को मिली है, तो सबसे ज्यादा पेंटिंग जो देखने को मिली है वो हमें मिली है mesolithic टाइम पे, ठीक है। ये चीज भी हमने तुम्हें बताई थी, है ना। इसके बाद अब तुम्हें हमने ये भी बताया था कि लोग इंसान पेंटिंग बनाता कब है, तो इसका हमने तुम्हें रीजन क्या बताया था, जब इंसान थोड़ा सा फ्री होता है, इंसान थोड़ा सा स्टेबल होता है, ठीक है, उस टाइम पे क्या होता है, इंसान पेंटिंग्स बनाना स्टार्ट करता है। ये लेजर के काम होते हैं। अब देखो तुम हो, तुम तुम बड़े परेशान हो, तब तो तुम पेंटिंग बनाओगे नहीं। पेंटिंग कब बनाता है इंसान, जब इंसान फ्री होता है, जब लेजर में होता है, जब उसके पास वक्त होता है, है ना। तो इस टाइम पे इंसान जो है वो पेंटिंग्स बनाना स्टार्ट कर देता है, राइट। अच्छा, हिंदू माइथोलॉजी के हिसाब से तुम मुझे कमेंट में बता सकते हो कि बताओ सबसे पहली पेंटिंग किसने बनाई थी, who was the first painter, सबसे पहली पेंटर किसने बनाई थी, अगर तुम्हें पता हो तो बताना।
I am glad to know अगर आप तुम्हें पता हो। ठीक, तो देखो और पेंटिंग्स हमें क्या दर्शाती हैं, तो जो पेंटिंग्स होती हैं वो सोशल लाइफ के बारे में बताती हैं, वो उनकी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के बारे में बताती हैं। अब सोशल लाइफ के बारे में कैसे पता चलता है? सोशल लाइफ के बारे में पता चलता है कि वो हंटिंग कर रहे हैं, वो किसी जानवर को मार रहे हैं, वो डांस कर रहे हैं। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये हमें सोशल लाइफ के बारे में भी बताती हैं। और देखो क्या क्या हमें देखने को मिलता है, ये सवाल आ चुका है कि हमें कौन-कौन से जानवरों के अंदर से पेंटिंग देखने को मिली हुई है mesolithic टाइम पे। तो कौन सी हैं? बोर, सुअर है, बफेलो है, मंकी है, नील गाय है, ये सबसे ज़्यादा बनी हुई है। फाइन, इसके बाद और हमें क्या दिखाया है वहाँ पे, सेक्सुअल यूनियन दिखाया है पेंटिंग्स में, कोई बच्चा है उसका जन्म हो रहा है ये दिखाया है। फाइन, और बच्चे को कैसे बड़ा करना है ये दिखाया है। एक बरियल सेरेमनी भी दिखाई हुई है। ठीक, तो बरियल सेरेमनी के किसी को दफना रहे हो तुम, तो ये भी चीज़ें हमें दिखाई हुई हैं। इसके बाद और हमें mesolithic टाइम से देखो मैं तुम्हें क्या बताया था, अभी ये देखने को मिलता है कि सोसाइटी अब स्टेबल होने लगी है थोड़ी बहुत। तभी तुम्हें बताया ना पेंटिंग क्यों हुआ, ये पेंटिंग तभी होती है जब स्टेबिलिटी आती है, बिना स्टेबिलिटी की पेंटिंग नहीं करना है, नहीं हो पाती है। आई थिंक थोड़ा सा टफ हो जाता है, है ना, ये बात से तुम भी एग्री करते होगे, राइट। तो ये सब चीज़ें होना यहाँ पे स्टार्ट हो जाती हैं। इसके बाद अगर हम आगे बढ़ें तो देखो, अगर हम बरियल्स की बात करें तो बरियल्स में अगर तुमसे कोई पूछे कि बताओ किस डायरेक्शन में लोगों को गाड़ा जाता था, तो इस टाइम पे जो डायरेक्शन में गाड़ा जाता था वो गाड़ा जाता था इंसान को वेस्ट से ईस्ट डायरेक्शन में। फाइन, वेस्ट डायरेक्शन में यहाँ पे इंसान का सर हुआ करता था और यहाँ पे इंसान के पैर हुआ करते थे। तो वेस्ट से ईस्ट डायरेक्शन में इंसान को बरी किया जाता था। लेकिन ये चीज़ जो है ना, ये आगे जाके चेंज होगी। जब हम आगे जाके पढ़ेंगे ना, आई विल टेल यू कि अब इंसान को नॉर्थ से साउथ गाड़ने लगे हैं, ये अभी चेंज होगा। अभी क्या है, अभी तुम्हें ध्यान रखना है, अभी वेस्ट टू ईस्ट हो रहा है mesolithic टाइम में। ठीक, ये चीज़ का तुम ध्यान रखना। लाइफ आफ्टर डेथ के बारे में हम तुम्हें बताई दी है, उसमें हमें ज्वेलरी देखने को मिला करती थी और जो भी तुम्हें पसंद है वो चीज़ें तुम्हारी डेड बॉडी के साथ गाड़ दिया करते थे। तो ये चीज़ हम तुम्हें बता चुके हैं। उसके बाद देखो, अब हमने तुम्हें ये चीज़ हमने तुम्हें पहले ही बताई थी कि पहले इंसान क्या हुआ करता था, घुमंतु हुआ करता था। क्यों? क्योंकि वो फूड की तलाश में हुआ करता था। लेकिन क्या होता है, अब धीरे धीरे वो सेडेंट्री भी होने लगा है mesolithic टाइम में। Neolithic टाइम पे तो मोस्टली देखा जाएगा 90% तक ही सीडेंट्री हो जाएगा, लेकिन अभी क्या है, सीडेंट्री होने की मतलब स्थिर होने की शुरुआत हो चुकी है। स्थिर होना, स्थिर इंसान कब होता है, मैंने तुम्हें अभी बताया था, एग्रीकल्चर के आ जाने से और डोमेस्टिकेशन के होने से। ठीक, इन दोनों चीजों की वजह से इंसान जो है वो सेटल होना स्टार्ट कर देता है। फाइन, और देखते हैं, हाँ अब देखो हमें क्या है, mesolithic टाइम से अगर हम बरियल्स की बात करें, जो गाड़ने की प्रथा है उसकी अगर बात करें तो किस प्रकार के हमें बरियल्स देखने को मिले हैं, तो ये चार बरियल्स टाइप के हमें देखने को उस टाइम पे मिले हुए हैं। एक है एक्सटेंडेड बरियल। अब एक्सटेंडेड बरियल क्या होता है कि बॉडी जो है, बॉडी को ऐसे लिया और एकदम ऐसे फ्लैट लिटा दिया, तो एक्सटेंड कर दिया पूरा, उसको एक्सटेंड करके लिटा दिया। एक होता है फ्लेक्स्ड बरियल। फ्लेक्स्ड बरियल में क्या हुआ करता था, इंसान को ऐसे लिया और इसके बाद क्या हुआ, इसको ऐसे फ्लेक्स करके ऐसे बॉडी, बॉडी इसको थोड़ी मोड़ के उसको ऐसे लिटा दिया, ठीक। एक हुआ करता था फ्रैक्शनल बरियल, ठीक। तो इसमें फ्रैक्शनल बरियल में क्या हुआ करता था, लाइक अगर तुम्हें एक बात बताएँ कि जैसे आ, पहले इसकी बॉडी जो है, जैसे हड़प्पन टाइम पे भी हम कंटिन्यू किया करते थे कि बॉडी जो है इसको पहले कहीं और दफनाया गया था, फिर उसको उखाड़ के कहीं और दफना दिया गया। या फिर मतलब इसका तुम एग्जाम्पल तुम समझ सकते हो ऐसे कि क्या हुआ करता था कि पहले बॉडी जो है वो नेचर को दे दी, नेचर ने क्या किया, पूरी की पूरी स्किन खा ली, उसके बाद जो बोन्स बची उनको तुमने दफना दिया। तो this is something secondary burial. तुम इसको ज़्यादा डीप में मत जाओ, जितना मैं समझ पाया उसका डबल बरियल। डबल बरियल में तुम्हें बताया ही था, अभी ऊपर हम तुम्हें दो साइड्स भी बताई थी जिनमें क्या हुआ था, मैन और वुमेन एक साथ मिले हैं, तो इसी को हम कहते हैं डबल बरियल, ठीक। तो ये चीज़ तुम समझ गए। इसके बाद अगर हम आर्ट्स की बात करें तो बेसिक सी चीज़ है, आर्ट्स के बारे में बता चुके हैं कि mesolithic टाइम के जो लोग हुआ करते थे वो आर्ट के लवर हुआ करते थे, they were the lover of arts, है ना। ये चीज़ हमने बात करी है। और हमने भीमबेटका केव्स की बात की, देखो हमने पेंटिंग भी लगा दी है यहाँ पे, ये देखो ये एक पेंटिंग भी है, ये देखो एक घोड़ा है, ठीक है, ये घोड़े पे देखो बैठा हुआ है एक इंसान, घोड़ा सा लग रहा है, है ना। ये देखो यहाँ पे कुछ पकड़े हुए है जिसको ये मारने जा रहा है, ये देखो यहाँ पे कुछ भाला टाइप का पकड़े हुए है ना। तो ऐसी बहुत सारी पेंटिंग्स देखने को हमें मिली हुई हैं। अब देखो घोड़े से याद आया, घोड़ा अगर तुमसे कोई सवाल पूछता है, हॉर्स के बारे में अगर पूछता है, तो हॉर्स जो है वो हमें paleolithic टाइम पे ही मिला है, mesolithic टाइम पे ही मिला है, नियोलिथिक टाइम पे ही मिला है, chalcolithic टाइम पे ही मिला है, वैदिक टाइम पे ही मिला है, फाइन। लेकिन हड़प्पन टाइम पे ये है, इंडस वैली टाइम पे है या नहीं है, ये एक कंट्रोवर्सी है। जब हम पढ़ेंगे तो बताएँगे, बट अभी अगर घोड़ा अगर हमें दिख गया है तो इसलिए मैं तुम्हें ये चीज़ बता दी। अब देखो यूजीसी ने एक सवाल पूछा है कि वो किन कलर्स का इस्तेमाल किया करते थे। तो देखो सबसे पहली चीज़ क्या है, हमने तुम्हें कल बताया था, वो रेड कलर का इस्तेमाल किया करते थे मोस्टली और व्हाइट कलर का इस्तेमाल किया करते थे। तो देखो कहाँ से निकालते थे कलर्स मोस्टली, जैसे मान लो कि प्लांट के कलर से ग्रीन कलर निकाल लिया है ना, प्लांट के प्लांट्स को घिसा, उनसे जो रस निकला उससे ग्रीन कलर हो गया, जो मिट्टी है उससे राइट रेड कलर निकाल दिया, जो चूना है उससे व्हाइट कलर निकाल दिया। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये वहाँ से हमें पता चल जाती थी, वहाँ से उन्होंने ये कलर्स को निकालना स्टार्ट किया है। अब देखो और पेंटिंग्स में क्या हुआ करता था, तो मोस्टली पेंटिंग्स क्या है, हंटिंग सीन्स की पेंटिंग हुआ करती थी। हंटिंग सीन्स के अलावा और क्या हुआ करता था, sexual activity I have told you, child birth I have told you, burial ceremony, किसी इंसान को तुम किसी मतलब हाँ प्लांट्स की हो गई फोटो, उसके बाद क्या है, कोई एनिमल है उसको तुम ट्रैप कर रहे हो, किसी उसको तुम फंसा रहे हो तो वो हो गया, साथ में खाना खा रहे हो, डांस कर रहे हो। उपेंद्र सिंह की तुम बुक देखना, एक डांस की वीडियो फोटो भी बनी हुई है, बहुत अच्छी फोटो है अगर आप देखोगे बुक में तो डांस की एक फ़ोटो ही बनी हुई है, इंस्ट्रूमेंट्स को बजा रहे हैं और इंस्ट्रूमेंट्स के साथ खेल रहे हैं, तो ये सब चीज़ें जो हैं हमें वो देखने के लिए मिल जाती हैं। फाइन, जिससे हमें पता चलता है कि वो लाइन लॉइन का क्लॉथ पहने हैं, ऑर्नामेंट्स पहने हुए हैं, तो ये सब चीज़ें हमें पेंटिंग से देखने को मिलती हैं। फाइन, फिशिंग के भी पेंटिंग्स हैं। अब देखो यहाँ इन्हीं पेंटिंग से पता चलता है हमें कि वो बो एंड एरो का भी इस्तेमाल करते थे। फाइन, धनुष, बो और एरो जो है उसका भी इस्तेमाल हुआ करता था। एक पेंटिंग क्या है, एक पेंटिंग में एक इंसान जो है वो मास्क पहने हुए, आज के टाइम पे जो मास्क पहनते हैं ना वैसे ही एक मास्क पहने हुए, और वो ये दिखा रहा है उस मास्क को पहन के कि वो किसी को जानवर को डराने जा रहा है उस मास्क से, जिससे वो जानवर डर जाएगा और इनसे फंस जाएगा, है ना। तो ये सब चीज़ें भी यहाँ पे दिखाई गई हैं। और देखो और साथ साथ में क्या है, एक जो पेंटिंग है उसको हम कहते हैं भीमबेटका बोर, भीमबेटका सुअर तुम कह सकते हो। इसमें क्या है, उस इंसान की बॉडी जो है वो पूरी की पूरी सुअर की है। उसके बाद क्या है, उसका जो अंडर लिप है वो एलिफेंट का है और जो उसके सींग है वो बफेलो के हैं। तो ऐसा कुछ कुछ देखने को मिला है। साथ में देखो हमें mesolithic टाइम पे या फिर पहले कोई भी स्नेक की पेंटिंग देखने को नहीं मिलती है। फाइन, हमें कोई भी स्नेक की पेंटिंग देखने को नहीं मिली है, तो इस चीज़ का तुम ध्यान रखना। ओके, इसके बाद प्लांट कल्टीवेशन की मैंने तुम्हें बात बताई दी थी, क्योंकि डोमेस्टिकेशन होने लगा था, है ना, तो डोमेस्टिकेशन तो ऑब्वियस सी बात होगा। तो वाइल्ड लाइफ की मैंने तुम्हें बात बताई थी। पॉटरी, अब देखो पॉटरी का मैंने तुम्हें पूरा भी क्रोनोलॉजी बताई थी कि पॉटरी का निर्माण क्यों होता है, सरप्लस की वजह से होता है, है ना। तो देखो मैंने तुम्हें क्या लिखा है, पॉटरी जो है वो अब्सेंट है मोस्ट ऑफ द साइट से। मैंने तुम्हें क्या बताया था, सब जगह नहीं आई है, निन्यानवे जगह नहीं आई है, लेकिन एक दो जगह ऐसी हो सकती हैं जहां पे तुम्हें पॉटरी देखने को मिल जाए। तो तुम्हें क्या बताया था, लंगराज हो गया है ना, गुजरात में थी, कैमूर हो गया, तो यहाँ पे हमें पॉटरी देखने को कुछ कुछ जगह पे मिली भी हुई है। अब देखो पहले जो पॉटरी हुआ करती थी वो हैंडमेड हुआ करती थी, पहले हाथ से पॉटरी बनाया करते थे, लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, जब व्हील की डिस्कवरी हुई ना इसी टाइम पे, तुम कॉन्सेप्ट वाला वीडियो देखना, जब व्हील की डिस्कवरी होती है तो यहाँ से फिर हम व्हील मेड पॉटरी भी बनाना स्टार्ट कर देते हैं, बट नॉट नाउ, पहले हाथ से ही बनेंगी। हाँ, हाउस हमने तुम्हें बताए थे सर्कुलर और ओवल हुआ करते थे, है ना, ये चीज़ हम तुम्हें बता चुके हैं। तो इसी के साथ ये जो हमारा mesolithic टाइम है, ये जो mesolithic पीरियड है, ये यहीं पे कंप्लीट होता है। फाइन, इसके बाद ये हमने काफ़ी डिटेल में, काफ़ी डिस्कशन में इस पे हमने बात करी, इस पे हमने डिबेट करी। अगर आपको कोई भी इस पे सवाल हो तो आप मुझसे इस पे सवाल पूछ सकते हैं। इसके अलावा क्या होगा, कल हम जो अगली क्लास है उसमें हम Neolithic एज को कवर करना कोशिश करेंगे। Neolithic और chalcolithic, इन दोनों को हम कोशिश करेंगे कि हम इनको कवर कर लें। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो you can always reach to me, आप कमेंट कर सकते हैं। And if you want to be the part of our coaching और अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो you can always contact me. हम बैच भी चला रहे हैं तो हम उसमें भी साथ में रह सकते हैं ना। तो this is for the day, I hope you learn a lot. Fine, next meet you in the next class. Thank you.